जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Army Relation Bharti YouTube channel में। तो भाइयों, जैसे कि आप सभी को पता होगा कि AAD Centre Gopalpur में भर्ती चल रही है रिलेशन की, जो कि 10 फरवरी को भी थी। 10 फरवरी को आपकी स्पोर्ट्स वालों की थी और 11 फरवरी को और 12 फरवरी को, आज 11 तारीख है, तो आज आपकी जीडी की भर्ती हुई है AAD Centre में। तो बता दूं, आपके सबसे ज़्यादा जो बच्चे वहां पर निकाले जा रहे हैं वो आपके हाइट में और चेस्ट में निकाले जा रहे हैं। तो आपको अभी बताऊंगा मैं आपकी कितनी हाइट मांग रहे हैं वहाँ पर और कितनी आपकी चेस्ट चाहिए, और हर स्टेट की हाइट और चेस्ट अलग अलग है, तो उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यान से देखना और उसमें बताता हूं कि आपकी टाइमिंग क्या दी हुई है। तो मेरे पास कुछ क्लिप्स है, दिखाता हूँ मैं आपको कुछ फ़ोटोज़ वहाँ के AAD Centre का। दोस्तों आपके गेट का है, तो वहाँ पर कुछ भाइयों ने ग्रुप में सेंड किए हैं, Telegram Group में। अगर आप नहीं जुड़े हो तो जाकर जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। और भाई हमने आपको पहले ही बता दिया था कि आपकी जो भर्ती होने वाली है उसमें आपको कितना टाइमिंग मिलेगा। तो इस भर्ती को जो हमने बनाई थी, इस भर्ती के ऊपर वीडियो, तो सेम आपको वही टाइमिंग दी हुई है, तो आप इसे देख लेना और जो मैं आप बताऊंगा आप वो भी चेक कर सकते हो। और ऐसी ही हम आपको नेक्स्ट डे की भी जानकारी देंगे। और अभी तक जिस भाई ने हमारा यूट्यूब चैनल SUBSCRIBE नहीं करा तो इसे जाकर SUBSCRIBE कर लेना और यहाँ पर बेल आइकन का बटन है, इसे ऑल पर जाकर सेट कर लेना। इससे होगा जो भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको बहुत जल्द जानकारी मिलती रहेगी। अगर आपने SUBSCRIBE कर रखा हो तो अच्छी बात है, अगर जिसने नहीं किया तो भाई जाकर जल्दी से SUBSCRIBE का ऑप्शन ऑन कर लो और नोटिफिकेशन पर ऑल को सेट कर दो। और Telegram Group जुड़ने से आपको फ़ायदा बहुत होगा क्योंकि हम उसमें अपडेट देते रहते हैं आपके जो भी भर्ती होती है। तो चलिए पहले आपको बता देता हूँ आपकी हाइट के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आप अपनी हाइट देख सकते हो, यहाँ वेस्टर्न रीजन में आते हैं जो जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और आपके जो भी आते हैं, तो आप इसमें देख सकते हो। आपकी जो जीडी के लाख हाइट दिया वहाँ एक तिरसठ से लेकर सोल्जर टैक और जीडी ट्रेडमैन एक है, और क्लर्क की वहाँ एक बासठ दिए हुई है हाइट। और आपकी जो चेस्ट चाहिए आपकी 77 चाहिए, तो आपकी जो चेस्ट है दोस्तों वो आपकी सभी में सेम होनी चाहिए। यहाँ पर आपकी सेंट्रल रीजन में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में आपकी थोड़ी सोल्जर टैग की 76 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट जो है चल जाएगी। लेकिन आपको मैं बता दूं आपकी जो 77 हर जगह मांगी हुई है और 5 सेंटीमीटर का आपका फुलाव होना चाहिए। फुलाव नहीं उतर रहा तो इसके लिए आपको बहुत बच्चे वहाँ पर बहुत ज़्यादा बच्चे निकाल रहे हैं। आपकी running भी अच्छी हो रही है। आपको टाइमिंग के बारे में बताऊंगा मैं, आपके कितने का बैच बना, कितने बच्चे पकड़ रहे हैं। और बता दूं कि भाई आपके जो हाइट में और चेस्ट में निकल रहे हैं वो चेस्ट में निकल रहे हैं, आपके फुलाव पूरा नहीं बैठ पा रहा है। और हाइट में बता दूं कि जैसे किसी की आप मानकर चलो पंजाब, हरियाणा, दिल्ली या यूपी, मेरठ से आते हो तो आपकी एक सत्तर आपकी हाइट होनी चाहिए। अगर आपका फादर का रिलेशन है पिताजी का तो आपको 2 सेंटीमीटर की छूट मिल जाएगी। 168 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए, एक अड़सठ, तो वो चल जाएगी आपकी हाइट।
और आपका चेस्ट आप देख सकते हो सतहत्तर और पाँच सेंटीमीटर का आपका फुलाव होना चाहिए। और उसी प्रकार से आपके सभी यहाँ पर देख सकते हो, हम इसे अपने टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे अगर जिसको देखना हो अपने हाइट, अपने स्टेट, आप कौन से स्टेट से आते हो तो आपके ये सभी स्टेट्स के नाम दिए हुए हैं। तो इसी प्रकार से आप अपनी हाइट भी चेक कर सकते हो और आपकी चेस्ट कितनी होनी चाहिए वो भी। लेकिन बता दूँ कि आपके जो वहाँ पर मेडिकल की डेट दे रहे हैं दोस्तों, मेडिकल की आपकी नेक्स्ट डे की वहाँ पर डेट दे रहे हैं। और चलिए अब आपको बता देता हूँ मैं आपको टाइमिंग कितना मिल रहा है। वहाँ पर टाइमिंग मिल रहा है दोस्तों आपको वहाँ पर पूरा पाँच पैंतालीस। कल जैसे कि स्पोर्ट्स वालों की भर्ती थी तो वहाँ पर पाँच चालीस टाइमिंग मिला था किसी किसी ग्रुप को, नहीं तो ज़्यादातर आपको साढ़े पाँच का फर्स्ट ग्रुप और पाँच पैंतालीस सेकंड ग्रुप वहाँ पर टाइम दिया था पूरा। तो उसी प्रकार से आज जैसे कि आज जीडी वाले की भर्ती है और कल की भर्ती है। और अभी आपका ये भी डाउट है कि कल की जैसे भर्ती है तो उसमें क्या हम जीडी वाले देख सकते हैं दोबारा, तो उसके बारे में बताता हूँ अभी वीडियो में। लेकिन पहले आपको बता दूँ आपकी टाइमिंग के बारे में। तो दोस्तों आपकी जो टाइमिंग वहाँ पर दी गई थी आपको पूरी पाँच पैंतालीस टाइमिंग दी गई थी। बैच की बात करूँ तो आपका दोस्तों सौ का बैच बन रहा था, जैसे कि मैंने उस वीडियो में बता दिया था आपको सौ का आपका बैच बन रहा है, सभी बैच सौ के बन रहे हैं। आपके जो बच्चे पकड़ रहे हैं साठ से लेकर आपके पचपन बच्चे वहाँ पर पकड़ रहे हैं। तो आप सोच सकते हो कितनी अच्छी भर्ती हो रही है, साठ से लेकर पचपन बच्चे सौ बैच में से पकड़ना बहुत अच्छी बात है। और टाइमिंग भी आपको पूरा दिया जा रहा है और मेडिकल की डेट आपकी नेक्स्ट डे की आपका मेडिकल हो रहा है, तो आपको भी रुकने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और आपके हाइट चेस्ट में मैंने बता दिया था। और आपके जो बीम हो रही है वो आपके फट्टे पर हो रही है, रोड running है, अच्छी तरीके से आपकी running हो रही है। तो running भी ऐसी नहीं है कि ग्राउंड है, रोड बढ़िया running है। अगर आप शूज़ वूज़ अच्छे से तरीके से पहनोगे तो आपको बहुत अच्छा जंप मिलेगा और आपकी जो running भी बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगी। और चलिए आपको बता दूं कि आप क्या नेक्स्ट डे आप वहाँ पर भर्ती देख सकते हो नहीं भाई, थोड़ा मुश्किल हो सकता है क्योंकि वहाँ पर आपके रिलेशन में होल कर दिया जा रहा है, एक छेद कर दिया जा रहा है, जिससे कि आप नेक्स्ट डे आओ तो उनको पता लग जाए। अगर किसी के पास कलरफुल फोटो स्टेट हो जिसकी थोड़ी बहुत भी जांच नहीं पड़ रही हो या लेमिनेशन करवा लेना उसके ऊपर, तो फिर आप एंट्री मिल सकती है। लेकिन होनी चाहिए आपको ऐसी कलरफुल कि वो बिल्कुल ओरिजिनल लगनी चाहिए। सिर्फ सेल्फ सेंटर वाला कर सकता है ऐसे काम को, क्योंकि अदर सेंटर का इसमें थोड़ा मुश्किल चांस है। और हमने आपको वैकेंसी के बारे में तो आपको बता ही दिया था, जिसने अभी तक ये वीडियो नहीं देखी तो जाकर देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। और भाई SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ LIKE करना। हम रोज़ डेली वीडियो के लिए आपको अपडेट देते रहेंगे इस यूट्यूब चैनल पर, तो जाकर SUBSCRIBE कर लेना। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ LIKE जरूर कर देना, और आपको कुछ डाउट हो तो कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। जय हिंद, मिलते हैं हम फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।